स्वागत है आप सभी का चैनल पर। आज हमारी जो कविता है वह है आत्मपरिचय। तो इसमें आज हम आत्मपरिचय कविता के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें करेंगे जो आपके परीक्षा में काफ़ी काम आने वाली है, काफ़ी मदद करेंगे आपके एग्जाम्स में। तो देखते हैं कि इस कविता को लिखा किसने है। कविता लिखी है हरिवंशराय बच्चन जी ने और ये जो कविता है उनका एक गीत संग्रह है जिसमें उन्होंने काफ़ी सारे गीत उनके कलेक्शन किया गया है, तो उसका नाम है निशा निमंत्रण। उसमें से यह कविता ली गई है। और अपने को जानना दुनिया को जानने से ज़्यादा कठिन है। यहाँ पर मेन मुख्य बात यह है कि जब कवि ये कहता है कि खुद को जानना जो है सारी दुनिया को जानने से कठिन है। समाज से व्यक्ति का नाता कैसा होता है? खट्टा मीठा होता है, यानी कभी उसमें खटास भी होती है, कभी मिठास भी होती है। और हमारा जो सांसारिक जीवन है, यानी जो हम जगत में रहते हैं, उसमें हम पूरी तरह से उससे अलग नहीं रह सकते हैं। तो कविता कैसी है? मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ। जग जीवन को भार बताया है यहाँ पर कवि ने और कहता है कि जो समाज में हमारा जीना है वह एक मेरे लिए भार के स्वरूप है, वजन के समान है। फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। भाई जीवन की जो जिम्मेदारी है, उसकी जो सांसारिकताएं हैं, वह उसे भार दिखाई देती है, लेकिन फिर भी वह कहता है कि मेरे जीवन में मैं सबके लिए प्यार लेकर के फिरता हूँ। किस तरह से वह प्यार लेकर के फिरता है? वह कहता है कि कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर, मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूँ। यहाँ पर उसने अपने हृदय को एक वाद्य यंत्र की तरह बताया है। जैसे उसको कोई छू करके उसके तारों को जब छू लेता है तो झंकृत हो जाता है, उसी तरह से कवि कहता है कि मुझे किसी ने छू करके मेरी सांसों के तार को वाद्य यंत्र की तरह झंकृत कर दिया है, यानी कि उसमें से मधुर धुन सुनाई देने लगी है। आशा करती हूँ कि आपको ये पैराग्राफ क्लियर हो गया होगा। हम फिर दूसरे पैराग्राफ पर आ जाते हैं कि मैं स्नेह सुरा का पान किया करता हूँ। कहता है कि मैं जो मुझे प्रेम पूर्वक बात करता है, मुझसे स्नेह से बात करता है, मैं वह अपने उसका पान किया करता हूँ, उसे मैं पानी की तरह पी लेता हूँ। मैं कभी ना जग का ध्यान किया करता हूँ, लेकिन मुझे इतना ध्यान नहीं होता है संसार का। जग पूछ रहा उनको जो जग की गाते, मैं अपने मन का गान किया करता हूँ। वो कहता है कि संसार की ऐसी रीति है जो संसार की बातें करते हैं, केवल उनकी ही पूछ होती है, उनका सम्मान होता है और लोग उन्हें ही महत्व देते हैं। लेकिन मुझमें और उनमें काफी फर्क है। मैं क्या करता हूँ, मैं तो केवल अपने मन की बातें गाने के रूप में गाना गाया करता हूँ।
मैं निज उर के उद्गार लिए फिरता हूँ, यानी मेरे मन में जो बातें आती हैं, मेरे हृदय में जो बातें आती हैं, मैं वह उद्गार हमेशा लोगों के सामने बताता रहता हूँ। मैं निज उर के उपहार लिए फिरता हूँ, और मेरे पास देने के लिए केवल गिफ्ट यही होता है कि मेरे मन में जो भाव होते हैं वही मैं हमेशा लोगों को बांटता फिरता हूँ। है यह अपूर्ण संसार न मुझको भाता, मैं स्वप्नों का संसार लिए फिरता हूँ। यह संसार मुझे अपूर्ण दिखाई देता है, मुझे भाता भी नहीं है, मेरा मन भी इसमें नहीं लगता है, और मैं तो अपने सपनों के संसार को साथ लेकर के हमेशा घूमता रहता हूँ, संसार में इधर उधर जाता रहता हूँ। मैं जला हृदय में अग्नि दहा करता हूँ। मेरे हृदय में एक अग्नि हमेशा प्रदीप्त रहती है, जलती रहती है, और मैं उसमें हमेशा जलता रहता हूँ। सुख हो या दुख हो, सुख दुख दोनों में मग्न रहा करता हूँ। क्या चाहे सुख आ जाए या दुख आ जाए, मैं तो दोनों में समान भाव से रहता हूँ। जग भव सागर तरने को नाव बनाए, मैं भव मौजों पर मस्त बहा करता हूँ। कि संसार तो संसार के सागर से पार जाने के लिए नाव बनाते रहते हैं लोग, लेकिन मैं तो जो ये मौज है, मस्ती है, वह अपने इस संसार में किया करता हूँ। मैं तो इस सागर में अपने मस्त बहता रहता हूँ, मुझे इससे पार जाने की कोई इतनी तात्पर्य या आकांक्षा नहीं है, मेरी कोई ऐसी इच्छा नहीं है। मैं तो इस सागर में मस्त रह करके बहा करता रहता हूँ। मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ। अभी युवापन का जो उन्माद है मेरे भीतर, वह हमेशा रहता है। उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ, लेकिन फिर भी उसमें एक अवसाद की भावना है जो मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर। क्योंकि यौवन का उन्माद है तो मैं हंसता रहता हूँ, लेकिन जो एक अवसाद भी है, दो चीजें हैं यहाँ पर कविता में विरोधाभास दिखाई आपको देगा कि उन्माद के साथ साथ अवसाद भी है यहाँ, और वह बाहर तो हंसता रहता है लेकिन उसे भीतर से रुलाती रहती है। मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ, क्या उसे रुलाता है, रोने पर उसे मजबूर क्या करता है कि वह किसी की याद में हमेशा रहता है और रोता रहता है। फिर कवि कहता है कि कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना। प्रश्न पूछता है कि भाई किसी ने क्या सच्चाई जानी है? नादान वही है हाय जहां पर दाना।
फिर मुढ़ना क्या जग जो इस पर भी सीखे, मैं सीख रहा हूँ सीखा ज्ञान भुलाना। कह रहा है कि जहाँ पर दाना मिलता है, कुछ पाते हैं लोग, वहीं पर चले जाते हैं। फिर मूढ़ न क्या जग, क्या संसार पागल नहीं है जो इस पर भी सीख नहीं रहा है। मैं तो जो हमने ज्ञान सीखा है मैं उसे भुलाने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे अधिक ज्ञानवान नहीं बन-, बनना है। मैं और, और जग और कहाँ का नाता, भाई मैं तो जग से अलग हूँ, मैं और कुछ हूँ, जग कुछ और ही है, मेरा कोई रिश्ता उससे नहीं है। मैं बना बना कितने जग रोज मिटाता, क्यों नहीं है फर्क, क्योंकि मैं तो अपने दुनिया प्रतिदिन बनाता हूँ और प्रतिदिन मिटा देता हूँ। जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता है वैभव, यानी कि लोग जो हैं इस धरती पर रह करके धन संपत्ति जमीन मकान उनके पीछे भागते हैं, मैं प्रतिपग से उस पृथ्वी को ठुकराता, मैं तो हर कदम पर उस धरती को ठुकराता हूँ, उस पृथ्वी को ठुकराता हूँ। यहाँ दोनों में फर्क बता रहा है वह, कहता है कि मैं अलग हूँ और संसार बिल्कुल अलग है। मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, भाई मैं तो रोता हूँ तब भी उसमें एक राग है, यानी एक गायन की आवाज है उसमें। शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ, मेरी आवाज जो है शीतल है लेकिन उसमें भी आग है। यहाँ पर भी आप विरोधाभास का देख सकते हो। हो जिस पर भूपों के प्रसाद निछावर, मैं वह खंडर का भाग लिए फिरता हूँ। कहता है, देखिए बहुत ही सुंदर उसने शब्दों में यहाँ अपनी भावनाओं को बताया है कि मेरा जो मेरे पास खंडहर है, यादों का टूटा हुआ सा एक हिस्सा है, वह जो मेरे पास है उसका एक भाग है मेरे पास, उस पर तो राजाओं के भूपों यानी राजाओं के प्रसाद यानी महल भी निछावर हैं, कुछ भी नहीं है उसके सामने। जो मेरी यादें हैं पुरानी, उसके सामने तो राजाओं के महल भी कुछ नहीं है। मैं रोया इसको तुम कहते हो गाना, मैं फूट पड़ा तुम कहते छंद बनाना। क्यों कवि कहकर संसार मुझे अपनाए, मैं दुनिया का हूँ एक नया दीवाना। फिर वे कहता है कि मैं जब रो रहा था तो तुम उसको गाना कह रहे थे, क्योंकि मैं तो अपनी बात को व्यक्त करने के लिए, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए मैंने ये कविता लिखी थी, और मैं तो मेरी अंदर की जो बात है उसे फूट पड़ करके कह रहा हूँ, मेरी जो भावनाएं हैं वो बाहर आ रही हैं फूट फूट के, तुम उसे छंद बनाना कहते हो। क्यों मुझे कवि जो है संसार जो है कवि कहता है? मैं तो दुनिया का एक नया दीवाना हूँ जो अपनी प्रेयसी की यादों में दीवाना होकर के कुछ अपना रोना रोता है, यानी जिसे लोग गाना कहते हैं।
मैं दीवानों का आवेश लिए फिरता हूँ, मैं मादकता निशेष लिए फिरता हूँ, जिसको सुनकर जग झूम झुके लहराए, मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ। कह रहा है कि मैं तो दीवानों के से वेश में रहता हूँ, मैं मेरे वस्त्र जो हैं बिल्कुल दीवानों जैसे हैं, लेकिन मेरे पास जो मादकता है वह अभी भी बाकी है। पुरानी यादों की जो उसके पास मादकता है वह अभी भी बाकी है, जिसको सुनकर के जग झूम सके, झुके और लहराए। वह कह रहा है कि मेरे पास एक ऐसा संदेश है, एक मस्ती का ऐसा संदेश मैं अपने साथ लेकर के चलता हूँ जिसे सारा संसार सुन करके झूम भी सके, झुक भी सके और लहरा करके नाच भी सके। तो ये उद्गार जो थे इस कविता में कवि ने बताए हैं। आत्म परिचय कविता है, विरोधाभास का जो यहाँ पर सामंजस्य आपको देखने को मिल रहा है, साथ ही मस्ती, दीवानगी और बेखुदी। दुनिया में हूँ दुनिया का तलबगार नहीं हूँ, बाजार से गुजरा हूँ खरीदार नहीं हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर छायावाद उत्तर गीति काव्य का इसमें आप देख सकते हो कविता में एक प्रभाव जो है हमें दिखाई देगा, छायावाद उत्तर। तो यहाँ पर आप रहस्य जो है उस कवि ने इसमें रहस्य भी इन्वॉल्व किया है। साथ ही अगर सरल भावों में बात करें तो सर्वानुभूत बिंब यानी जो सबको दिख जाएंगे वो चित्रों का यहाँ पर प्रयोग किया है। और गीत जो है बेहतर नमूना है और अपने प्रिय की जो पुरानी उसके भीतर भावनाएं हैं उनका यह आपके सामने साक्षात वर्णन करता है यह गीत। और इस तरह से एक बात हम यहाँ पर ध्यान देने की जो है, उनकी युग बोध संबंधी कविताएं जो बाद में लिखी गई थी उनका मूल्यांकन अभी तक नहीं हो पाया है। तो बच्चन जी जो हैं उनका कवि रूप विख्यात है और उन्होंने कहानी भी लिखी थी, नाटक भी लिखे थे, डायरी भी लिखी थी, आत्मकथा भी लिखी थी और यही उनकी प्रांजल शैली के कारण निरंतर पठनीय बनी हुई है। साथ ही आप देखेंगे कि वो हर भाव को ईमानदारी से स्वीकृत करते हैं, अपने हर भाव को स्वीकार कर लेते हैं कि मैं ऐसा हूँ। तो यहाँ पर वो बिल्कुल खुलकर अपने दीवानेपन को स्वीकार करते हैं। Thank you for watching. और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस भी कीजिए ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you again, thank you for your time.